हेलो गाइस, मैं आर डी यादव आप सभी लोगों का नॉलेज etude में एक बार फिर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम idiom phrase के सीरीज़ के अगले पार्ट का डिस्कशन करेंगे। तो जिन दोस्तों ने हमारे प्रीवियस पार्ट्स को नहीं देखा, अर्थात वन से लेकर फोर्टी एट तक पा-, जो पार्ट्स बने हुए हैं उनको अगर नहीं देखा है तो उसे आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और अगले पार्ट का नोटिफिकेशन पाने के लिए और अपडेट्स के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। तो इस सेशन को स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप हमारे इस सेशन को जमकर लाइक करिए और इसे अपने दोस्तों तक शेयर करिए ताकि बाकी लोगों का भी बेनिफिट मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। तो आज का पहला idiom है wag the dog. Wag the dog means होता है to change the topic from something that is more important to something that is not, अर्थात ज़्यादा महत्व, महत्वपूर्ण मुद्दे से ध्यान को भटकाकर किसी कम महत्वपूर्ण मुद्दे पर लाना। जैसा कि यहाँ मीनिंग लिखा हुआ है, महत्वपूर्ण मुद्दे से ध्यान को हटाकर महत्वहीन बात पर ध्यान देना। इसे आप ऐसे याद कर सकते हैं कि जो डॉग होता है वो अपनी पूंछ को हिलाता है, क्योंकि डॉग जो है अपने पूंछ से ज़्यादा स्मार्ट होता है। लेकिन यहाँ idiom में उल्टा काम हो रहा है, यहाँ पूंछ जो है डॉग को हिला रहा है, ना कि डॉग पूंछ को हिला रहा है। तो वैग द डॉग अर्थात पूंछ अपने डॉग को हिला रहा है, अर्थात महत्वपूर्ण या मुद्दा यहाँ डॉग है और पूंछ जो उसकी जो पूंछ है वो कम महत्वपूर्ण है। तो महत्वपूर्ण मुद्दे से भटक कर भटक कर जो है कम महत्वपूर्ण मुद्दे पर ध्यान दिया जा रहा है। अगला है wake up call. Wake up call means होता है an event that alerts people to a danger और डिफिकल्ट, अर्थात ऐसी चेतावनी जो किसी इंसान को खतरे या परेशानी की सूचना दे, या an event that triggers a sense of urgency और the motivation to make a change, या किसी तत्काल परिवर्तन करने के लिए या कोई तात्कालिक कोई, मान लीजिए तत्काल कोई, अ, एक्शन लेने के लिए किसी को जो है अलर्ट करना, या हम कह सकते हैं कि खतरे की चेतावनी देना। तो इस idiom की उत्पत्ति देखें तो 19वीं शताब्दी में जो है रूम सर्विस के रूप में जो कस्टमर होते थे उन्हें सुबह जल्दी उठाने के लिए जो है एक वेकअप कॉल किया जाता था, रिंग करते थे और उस वेकअप कॉल को स-, अ, सुनकर जो है कस्टमर जो है रूम सर रूम में जो कस्टमर होते थे वो जल्दी सुबह उठ जाते थे। तो वो कॉल जो होता था वो वेकअप कॉल होता था, तो वहीं से idiom लिया गया है। वेकअप कॉल मीन्स खतरे की चेतावनी।
अगला इडियम है walk a tight rope. Walk a tight rope means होता है to do something that require extreme care and precision, अर्थात ऐसा, आ, ऐसा काम करना, to do something that require extreme care and precision, अर्थात ऐसा काम करना जि-, जिस काम को करने के लिए बहुत ज़्यादा देखभाल की ज़रूरत पड़े, या to navigate a situation that allows very little और नो एरर, या ऐसी परिस्थिति का संचालन करना जिसमें बहुत कम त्रुटि हो। हम कह सकते हैं कि, अ, लोग नाराज, नाराज या दुखी होकर शत्रु न बन जाए, इसका ध्यान रखना। वॉक अ टाइट रोप, इस इडियम की अगर उत्पत्ति देखें तो यह जो है 19वीं शताब्दी के मध्य में जन्मा है। तो एक कलाबाज या नट अर्थात जिसे एक्रोबैट बोलते हैं, वो ज़मीन से ऊंचाई पर बंधे हुए रस्सी पर बहुत ही ध्यान तथा सतर्कता से चलता है ताकि वह दर्शकों को प्रसन्न कर सके, है ना। जो न, आपने देखा होगा कभी, अ, जो सर्कस में होते हैं एक्रोबेट्स होते हैं, वो रस्सी के ऊपर चलते हैं एक डंडा लेकर। तो एक्रोबेट क्या करता है, इसी रस्सी पर बहुत ध्यान से चलता है ताकि वो गिर ना जाए और दर्शकों का ध्यान आकर्षित कर सके। तो वहीं से ये इडियम आया है। तो walk a tight rope means होगा कि लोगों को प्रसन्न करना या लोगों को खुश रखना। अगला है walk on, walking on air. Walking on air means होता है टू बी वेरी हैप्पी या टू फील अ फुल एक्साइटेड और प्लीज्ड, अर्थात टू बी वेरी हैप्पी मतलब बहुत ज़्यादा प्रसन्न होना, या टू फील अ फुल यानी भयंकर, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड और प्लीज्ड, बहुत ज़्यादा जो है उत्साहित होना या बहुत ज़्यादा प्रसन्न होना। तो वॉकिंग ऑन द एयर, ये हिंदी का भी मुहा-, मुहावरा है बहुत पॉ-, पॉपुलर। कहते हैं ना कि अरे मेरे आ-, ज़मीन पर नहीं पड़ रहे हैं, अर्थात आ-, हवा में उड़ रहा है। जैसे कोई इंसान बहुत खुश होता है तो लोग कहते हैं कि ज़्यादा हवा में मत उड़ो। तो walking on the air means होगा हवा में उड़ना, अर्थात खुशी के मारे कदम जो है ज़मीन पर ना पड़ना, हवा में उड़ते रहना। अगला है wash one's hands off. Wash one's hands off means होता है abandon taking responsibility for someone और समथिंग अर्थात किसी चीज़ के लिए या किसी व्यक्ति के लिए अपनी ज़िम्मेदारी को त्याग देना, या to refuse to take the blame for outcome of certain situation, या किसी चीज़ का ब्लेम या बदनामी या, या किसी चीज़ के ज़िम्मेदारी लेना। जैसे मान लीजिए कोई गलत काम, किसी कोई गलत घटना हो गई है या कोई गलती हो गई है और ब्लेम लगा और उस ब्लेम से अपने आप को बचा लेना, साफ साफ मैंने ये काम नहीं किया है, मैंने ये गलती नहीं किसी और ने किया होगा, मतलब अपने ब्लेम को अप, अपने ऊपर लगे ब्लेम को किसी और पर डाल देना, खुद बच जाना, या आरोप से मुक्त करना, या किसी बात की जिम्मेदारी से इनकार करना। वॉश वंस हैंड्स ऑफ, इस इडियम की अगर हम उत्पत्ति देखें तो यह इडियम जो है इसमें क्या होता है कि जो पॉन्टियस पिलेट, पॉन्टियस पिलेट जो होता है उसने जीसस को मौत की सज़ा देने के बाद जो है खून से रंगे हाथों को धो लेता है और लोगों से कहता है कि देखो मैंने खून से रंगे हाथों को धो लिया है, अर्थात अब मेरे हाथों पर खून नहीं है, तो मैं दोष मुक्त हो गया, यानी मैंने जीसस की हत्या नहीं की। अर्थात वो व्यक्ति जीसस की हत्या करने के उस, उसको मृत्युदंड देने के बाद जो है पॉन्टियस पिलेट वो अपने हाथों को धो लेता है, कहता है देखो मैंने कलंक से मुक्ति पा लिया। तो वहीं से ये इडियम आया है। Wash one's hands off means होता है आरोप से मुक्त हो जाना या किसी बात की जिम्मेदारी से इनकार करना। अगला है वॉच ग्रास ग्रो, इसका मतलब होता है टू बी वेरी डल और बोरिंग, अर्थात बहुत अधिक उबाऊ होना। वॉच ग्रास ग्रो, अगर किसी व्यक्ति को कहा जाए कि, कि, कि तुम जो है घास को बड़े होते हुए देखो तो वो कैसा कार्य होगा, वह यह बहुत ही उबाऊ कार्य होगा, क्योंकि घास जो बड़ा होता है, घास क्या कोई भी प्लांट जो ब-, जब बड़े होते हैं तो उसका प्रोसेस बहुत ही स्लो होता है, वो हमारे आँखों की नज़रों में नहीं पड़ेगा। तो अगर किसी को कहा जाए कि घास, घास को बड़े होते हुए देखो तो ये बहुत ही टाइम टेकिंग और बहुत ही उबाऊ काम होगा, क्योंकि उसको एक टक उसको देखते रहना पड़ेगा, वो देखते देखते उबा एकदम बोर हो जाएगा। अगला इडियम है वॉच वंस स्टेप, इसका मतलब होता है to proceed, to proceed with caution, अर्थात ध्यान से कोई काम करना, या be careful about how to, how you behave, या अपने, अ, व्यवहार पर ध्यान रखना कि आप कैसा व्यवहार करते हैं, बहुत ध्यानपूर्वक अपने व्यवहार को करना दूसरे से, या बहुत ध्यान से लोगों से बातचीत करना, ध्यान से कोई काम करना।
वॉच वंस स्टेप, अर्थात अपने पैरों पर ध्यान रखना, आप जो स्टेप चल रहे हैं उस स्टेप पर ध्यान रखना कि आप कैसे चल रहे हैं। तो यहाँ चलना से मतलब है किसी काम का प्रोसेस, अर्थात कोई काम, कोई काम आप कर रहे हैं उसका प्रोसेस कैसे चल रहा है, सही से चल रहा है कि नहीं, उस काम पर ध्यान देना। तो स्टेप का मतलब आप जो है काम का कोई काम का प्रोसेस उसको आप उससे आप लगा सकते हैं। अगला इडियम है water under the bridge. Water under the bridge means होता है कोई मुद्दा जिसे सुलझा लिया गया हो, अर्थात पहले इंग्लिश मीडियम इंग्लिश मीनिंग देखते हैं। Problems that someone has had in the past that do not worry about because they happened a long time ago and cannot now be changed. अर्थात मान लीजिए कि कोई घटना पास्ट में हुई और उससे या कोई, कोई ऐसी बात या कोई ऐसी जो है दुर्घटना हो गई जिसे आप ठीक नहीं कर सकते हैं। मान लीजिए किसी के घर में किसी की डेथ हो गई, तो कोई मर गया, तो उसको तो आप ज़िंदा नहीं कर सकते। तो शुरू में लोग क्या करें, थोड़ा दुखी होंगे, बहुत बैड फील करेंगे, लेकिन जैसे जैसे समय बीतेगा धीरे धीरे उसको फिर भूलते जाएँगे। तो उसी तरह से मतलब कोई ऐसी घटना जो अप्रिय घटना थी पास्ट की, ठीक है, तो वो समय के साथ जो है पुरानी हो गई है और उसे लोग भूल चुके हैं। तो वाटर अंडर द ब्रिज, तो इसको आप ऐसे याद कर सकते हैं कि पहले बात तो ये ओरिजिन किसका क्या है देखते हैं। यह इडियम जो है उन्नीसवीं शताब्दी के प्रारंभ में जन्मा है। तो जो पानी जो होता है वो उसका कार्य होता, उसका भाई उसका नेचर ही है बहना। तो मान लीजिए पुल के नीचे से पानी बह रही है, बह रहा है, तो पुल के नीचे से पानी जब बह के चला गया तो क्या हुआ, वापस आ सकता नहीं। तो पुल के नीचे से बह कर गया हुआ पानी जो है वापस उस रास्ते से लौट कर नहीं आ सकता है। तो तो कहते हैं ना, मुँह से निकली हुई सॉरी, मुँह से निकली हुई, निकला हुआ कोई शब्द और धनुष से निकला हुआ कोई बाण और बहता हुआ पानी, ये तीन चीज़ कभी वापस नहीं आ सकते हैं। तो पानी जो बह गया ब्रिज के नीचे, नीचे से वो कभी वापस नहीं आ सकता, अर्थात कोई वो मुद्दा पुराना हो गया उसको आप भूल जाओ। अगला है weal and woe. Weal and woe means होता है the process of walk bearing down, sorry, both in time of happiness and success and in time of sadness and difficulty. अर्थात दुख या सुख का समय होना या सफलता या असफलता का दौर होना, सुख दुख का दौर होना।
तो वीएल मीन्स होता है घाव का निशान और वॉ मीन्स होता है शॉक। तो इस शब्दों से कोई ऐसी मीनिंग निकलेगी नहीं, इसको आप ऐसे याद कर लीजिए। व्हील, व्हील क्या है इसको मैं ट्राई करता हूँ याद कराने के लिए। तो व्हील मीन्स होता है घाव का निशान। तो घाव का निशान क्या है, वो दुख देता है। और वो मीन्स होता है शोक, शोक या संताप, संताप करना। तो व्हील एंड वो अर्थात शोक या संताप या घाव की चोट। तो इस तरह से आप याद कर सकते हैं। तो इसका मतलब होगा सुख दुख। अगला इडियम है wear and tear. Wear and tear means होता है the process of wearing down और breaking down something by regular use, अर्थात कोई वस्तु जो है जिसका लगातार प्रयोग अगर करते रहें तो वो समय के साथ जो है घिसता रहेगा और टूट फूट जाएगा। अर्थात इस्तेमाल के कारण किसी वस्तु को पहुँचने वाली क्षति। Wear and tear, wear means होता है पहनना, टीयर मीन्स होता है फट जाना। अर्थात पहनना, जैसे कपड़े होते हैं, कपड़ों को अगर आप पहनेंगे तो क्या होगा, बियर कर रहे हैं, बियर मीन्स कपड़े को पहनना, टीयर मीन्स फटना। भाई भाई क्लॉथ को पहनेंगे रेगुलर तो उस समय के साथ एक ना एक दिन फट जाएगा क्योंकि वो इस्तेमाल हो रहा है। लेकिन अगर उसको आप आ, उसको वार्डरोब में भर कर रखेंगे, इस्तेमाल नहीं करेंगे तो वो नहीं फटेगा क्योंकि वो यूज़ नहीं होगा। लेकिन अगर उसको यूज़ करेंगे, पहनेंगे रेगुलर तो वो फट जाएगा एक ना एक दिन। तो वियर एंड टीयर मीन्स होगा इस्तेमाल के कारण किसी वस्तु को पहुँचने वाली क्षति। अगला है bear one's heart on one sleeve, अर्थात अपने हृदय को अपने हाथ के आस्तीन में ले आना। To display one's feelings openly and habitually rather than keep them private, अर्थात अपनी मन की भावनाओं को जो है गोपनीय ना रखकर सबके सामने बता, सबको बता देना। तो अपने मन में भावनाओं को बिना छुपाए लोगों को बता देना। इसको आप ऐसे याद कर सकते हैं कि bear one's heart on one sleeve, अर्थात अपने हृदय को जो है अपने सीने से निकाल कर अपने आस्तीन, हाथ के आस्तीन में ले आना, अर्थात बाहर ले आना। तो हृदय को जब बाहर ले आएँगे तो उसकी, उसमें जो भावनाएँ हैं वो लोगों के सामने आ जाएगी। तो हृदय जो भावनाओं का घर होता है, क्योंकि हृदय में ही फीलिंग्स आती है। तो अगर हार्ट को अगर निकाल के बाहर रख देंगे तो आपकी जो भी फीलिंग्स है वो लोगों के सामने आ जाएगी, अर्थात आप अपने फीलिंग्स को लोगों के सामने रख रहे हो। अगला इडियम है Weather a storm. Weather a storm means होता है handle a difficult period of time successfully, अर्थात कठिन परिस्थितियों का जो है सफलतापूर्वक सामना करना या उसको सफलतापूर्वक जो है उस पर नियंत्रण पाना, संकटपूर्ण परिस्थिति से सफलतापूर्वक जूझना। वेदर द स्टॉर्म, मान लीजिए कि एक शिप है वो तूफानों से लड़ते हुए सुरक्षित तट पर वापस आ जाती है, तो उसका मतलब क्या हुआ कि वो जो शिप जो है कठिन परिस्थितियों से लड़ते हुए वो अपने स्थान पर पहुँच गई। वेदर द स्टॉर्म अर्थात स्टॉर्म से लड़ते हुए यानी तूफान से लड़ते हुए एक जहाज जो है अपने गंतव्य पर पहुँच गई। यह इडियम जो है ये ब्रिटिश ओरिजिन है इसका, ब्रिटेन से आया है और सोलहवीं शताब्दी में जन्मा है। अगला इडियम है weigh anchor. Weigh anchor, anchor weigh anchor means होता है to hoist the anchor so that a ship can sail. Anchor क्या होता है, जो आपने देखा होगा लंगर, इसे लंगर बोलते हैं, ऐसे होता है, है ना, ऐसे होता है। इसमें रस्सी बांधते हैं और इसको जो है फेंकते हैं और वो जाकर समुद्र के तट पर या नदी के किनारे फंस जाता है और इस, इस एक साइड जो है शिप को बांध देते हैं और दूसरे साइड को ऐसे फेंक देते हैं और वो ज़मीन में जाकर गड़ जाता है, जिससे कि शिप वहाँ से हिले डुले ना। तो क्या होगा, बैक द एंकर, इसका मतलब होता है जो है to hoist the anchor so that a ship can sail. तो वेग मीन्स मतलब उठा लेना, तो एंकर को उठा लेना या उस लंगर को उठा लेना जिससे कि शिप जो है आगे बढ़ सके, या in preparation of getting under way specially of a ship, अर्थात किसी जहाज को यात्रा में निकलने से पहले की जाने वाली तैयारियां, या किसी जहाज को यात्रा में निकलने से पहले तैयार करना, लंगर को उठा लेना ताकि जहाज आगे बढ़ सके, जैसा कि मीनिंग में लिखा हुआ है। तो वेग मीन्स होता है उठाना, अर्थात लंगर को उठा लेना, लंगर को उठा लेना ताकि जहाज आगे बढ़ सके, वेग द एंकर। अगला है well heeled. Well heeled means होता है हैविंग प्लेंटी ऑफ मनी, अर्थात धनी होना, ये बहुत ज़्यादा पैसे होना।
तो यह इडियम जो है यह अमेरिकन एक्सप्रेशन है जो कि उन्नीसवीं शताब्दी के मध्य में जन्मा है। तो अमेरिका में क्या होता है, अमेरिका की क्या हर देशों में क्या होता है कि जो धनी व्यक्ति होते हैं या उच्च गुणवत्ता वाले व्यक्ति होते हैं, बहुत पैसे वाले होते हैं, वो ऊँची हील वाली फुटवियर पहनते हैं, है ना। तो ऊँची हील वाली और अच्छी क्वालिटी के जो है फुटवियर पहनते हैं धनी लोग। तो वेल हील्ड मीन्स होगा तो धनी लोग, क्योंकि उनकी जो, उनके जो शूज़ है या सैंडल है वो ऊँची हील के हैं, ऊँची हील के हैं क्योंकि वे धनी है, धनी लोग ऐसे ही शूज़ पहनते हैं। अगला है well oiled. Well oiled means होता है intoxicated with alcohol to the extent of losing control over normal physical and mental function, अर्थात इतना ज़्यादा शराब पीना कि अपने शारीरिक और मानसिक संतुलन को खो देना, बहुत अधिक शराब पिए हुए। वेल ऑयल्ड, यहाँ ऑयल को आप जो है अल्कोहल से रिलेट कर सकते हैं। वेल ऑयल्ड मतलब जैसे कि कोई गाड़ी है तो उसको जब हम ऑयलिंग करते हैं बहुत अच्छे से ऑयलिंग करते हैं, है ना, ताकि वो स्मूथ चले। उसी तरह से जो है कोई शराबी है उसने अपने को बहुत अच्छे से ऑयल किया, किससे ऑयल किया? अल्कोहल से, यानी अल्कोहल से अपने आप को पूरी तरह से नहला दिया, मतलब बहुत ज़्यादा उसने शराब पिया है। जिस तरह से हम गाड़ी को क्या करते हैं, ऑयल से नहला देते हैं, या मशीनरी को, किसी मशीन को गाड़ी, मशीन या गाड़ी को हम क्या करते हैं, ऑयल से नहला देते हैं ताकि वो स्मूथ चले। उसी तरह से अपने आप को अल्कोहल से नहला देना। अगला इडियम है wet behind the ears. Wet behind the ears means होता है टू बी इनएक्सपीरियंस्ड या इमेच्योर या प्योर स्किल, अर्थात अनुभवहीन होना या जो है परिपक्व ना होना या जो है योग्यता की कमी होना, पुअर स्किल, बहुत कम जो है योग्यता होना, अनुभवहीन होना। वेट बिहाइंड द ईयर्स। तो जब गाय का बच्चा पैदा होता है तो उसका जो है पूरा शरीर खून से से और जो है म्यूकस से सना होता है, पूरा शरीर गीला होता है, म्यूकस और ब्लड से सना होता है। तो धीरे धीरे कुछ समय के बाद जो है म्यूकस और खून सूख जाता है, लेकिन जो कान के पीछे वाला हिस्सा होता है वो नहीं सूखता है, तो वह गीला रहता है क्योंकि यह बच्चा अभी अभी पैदा हुआ है। अतः इसकी तुलना अनुभवहीन या नया से कर सकते हैं। उसका कान अभी, यानी उसके कान के पीछे का हिस्सा अभी भी गीला है क्योंकि वो अभी भी पैदा हुआ है। तो अभी भी पैदा हुआ है मतलब वो एकदम अनुभवहीन है, वो दुनिया में एकदम नया है, कुछ जानता नहीं है। तो wet the wet behind the ears मतलब होगा अनुभवहीन होना।
अगला इडियम है वेट ब्लैंकेट, अर्थात person who spoils others person fun. कोई व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति की मौज मस्ती को खराब कर दे, जो लोगों की मौज मस्ती पर पानी फेर देता है। वेट ब्लैंकेट, मान लीजिए कोई व्यक्ति है वो सोने जा रहा है, ठीक, अगर कोई उसके ब्लैंकेट यानी कंबल को अगर गीला कर दे तो क्या होगा, उसकी रातें खराब हो जाए, क्योंकि वो ठीक से अब मौज के साथ सो नहीं पाएगा, उसकी नींद में खलल पड़ जाएगी। तो वेट ब्लैंकेट मीन्स होगा जो लोगों की मौज मस्ती पर पानी फेर देता है। अगला है व्हेन पिग्स फ्लाई, इसका मतलब होता है इम्पॉसिबल या highly unlikely to happen. Impossible होना, जो चीज़ संभव ना हो या बहुत ज़्यादा बहुत कम ही हो, हाईली अनलाइकली टू हैपन मतलब ऐसी घटना जो बहुत ही कम चांस है, जिसको जिसके घटित होने की बहुत ही कम चांस है। हर असंभव परिस्थिति, सॉरी एक असंभव परिस्थिति। व्हेन पिग्स फ्लाई, इसको आप ऐसे याद कर सकते हैं कि जब सुअर उड़ेगा तो क्या सुअर कभी उड़ सकता है? नहीं ना, तो ये एक असंभव परिस्थिति होगी, ये एक, यह एक इम्पॉसिबल बात होगी कि सुअर उड़ने लगे। तो उसी तरह से व्हेन पिग्स फ्लाई मतलब होगा एक असंभव परिस्थिति। इस तरह से आप रिलेट कर सकते हैं इसके मीनिंग को इस इडियम से। अगला है whet one's appetite, appetite. Whet, whet one's appetite, इसका मतलब होता है a reason which increase your interest in something या a stimulation that causes you to want additional addition of something. मतलब होगा, इसका मीनिंग होगा कि a reason which increase your interest in something, अर्थात कोई ऐसा कारण जो आपकी रुचि को किसी चीज़ में बढ़ा दे या स्टिमुलेट कर दे, उत्तेजित कर दे, that cause you to want addition to something, या किसी चीज़ में और बेहतर करने के लिए उत्तेजित करे आपको, किसी चीज़ के प्रति रुचि जगाना। तो पुराने ज़माने में इसका, इसका इडियम, इसकी उत्पत्ति आप ऐसे देखें कि whet one's appetite, whet means होता है तेज करना और एपिटाइट मीन्स होता है भूख, ठीक, अर्थात भूख को तेज करना। तो क्या होता है, जो डिनर का आपको जैसे आपको सूप दिया जाता है पहले, ठीक है ना, और कुछ स्नैक्स वगैरह दी जाती है स्टार्टर के तौर पर। तो उसको खाने से क्या होता है कि आपकी भूख और ज़्यादा बढ़ जाती है, ठीक है ना। तो डिनर से पहले जो चीज़ें आप खाते हैं तो उसे भूख बढ़ाने के लिए दिया जाता है। तो whet one's appetite, appetite, whet one's appetite means होगा भूख को बढ़ाना, अर्थात भूख बढ़ाना मतलब किसी चीज़ के प्रति भूख बढ़ाना, यानी किसी चीज़ के प्रति रुचि या उत्साह बढ़ा देना। अगला है whistle in the dark. Whistle in the dark means होता है टू गेस एमलेसली या to speculate as to affect. To guess, to guess aimlessly अर्थात बिना किसी लक्ष्य के किसी चीज़ का गैस लगाना या किसी चीज़ का अनुमान लगाना, है ना। अगला है, इसके पहले इसको समझ लेते हैं। इसका मतलब होगा बिना आधार के अनुमान लगाना। तो विसल इन द डार्क मतलब अंधेरे में सीटी बजाना। अंधेरे में सीटी बजाना मतलब क्या होगा? अंधेरे में तीर चलाना। अंधेरे में तीर चलाना या अंधेरे में सीटी चलाना मतलब क्या होगा कि ऐसा कार्य करना जिसके परिणाम के बारे में पता ना हो कि वो उस, उसका परिणाम क्या होगा, या बिना आधार के किसी चीज़ पर अनुमान लगाना। अगला है white elephant. White elephant means होगा an expensive item with no use और पर्पस, अर्थात एक फालतू चीज़ जिसे सिर्फ खर्च का, जो सिर्फ खर्च का घर हो, मतलब ऐसी चीज़ जो बहुत ही महँगी हो और उसका यूज कम हो, उसका प्रयोग ज़्यादा ना हो। वाइट एलिफेंट जैसे कि हाथी होता है, हाथी जो है बहुत ज़्यादा खाता है लेकिन काम कुछ नहीं करता, किसी काम का नहीं होता वो, क्योंकि वो इतना बड़ा जानवर है, उसको खाने के लिए बहुत ज़्यादा जो है क्वांटिटी में फूड चाहिए, लेकिन वो कोई काम करता नहीं। जैसे कि अब कैटल एनिमल होते हैं, बैल है वो खेतों में काम करता है, लेकिन जो है हाथी क्या करेगा, कुछ नहीं करेगा, बस एक शो पीस होता है, बस उसको देख के आप लेकर घुमा सकते हैं, उसकी सवारी कर सकते हैं, तो बहुत ही महँगी सवारी है वो। अगला है होल बैग ऑफ tricks, अर्थात जुगाड़ से भरा हुआ बैग, या एवरी पॉसिबल क्लेवर ट्रिक या टैक्टिक और technique that one has available, यानी सभी संभावित उपाय करना। होल बैग ऑफ tricks अर्थात कोई है जो tricks अर्थात उपायों से भरा हुआ है, अर्थात उपायों से या ट्रिक से भरा हुआ कोई बैग होना।
अगला है whole new ball game. Whole new ball game इसका मतलब होता है a situation that is completely different from what one is used to और एक्सपेक्टिंग, अर्थात कोई ऐसी परिस्थिति या घटना जो किसी ने एक्सपेक्ट या आशा की थी उससे विपरीत होना, अर्थात आशा के विपरीत जो है कोई परिणाम निकलना या आशा के विपरीत विपरीत कोई घटना घटना, एकदम नया या अलग। होल न्यू बॉल गेम अर्थात सारा गेम जो है एकदम न्यू है। बॉल गेम, बॉल गेम जो है जो है ये बेसबॉल को बोलते हैं। यह इडियम जो है अमेरिका से आया, तो अमेरिका में बॉल गेम मतलब होता है बेसबॉल। तो होल न्यू बॉल गेम अर्थात एकदम नया गेम, यानी एकदम नया, एकदम अलग। अगला है whole nine yards. Whole nine yards means होता है एवरीथिंग, सब कुछ, द होल ऑफ समथिंग या इन इट्स एंटायरली, अर्थात सभी चीज़ें। होल नाइन यार्ड्स, यार्ड्स क्या होता है? गज, जो ज़मीन की को नापने की इकाई होती है गज, जिसे यार्ड्स बोलते हैं, यानी पूरे के पूरे नाइन गज ज़मीन ले लेना। अगला है wide of the mark. Wide of the mark means होता है एक्यूरे इनएक्यूरेट और रॉन्ग या far from hitting a target, अर्थात लक्ष्य से दूर होना या पूरी तरह से जो गलत होना, गलत या असंगत होना। वाइड ऑफ द मार्क, तो वाइड ऑफ द मार्क, यहाँ मार्क मतलब क्या होगा? मार्क मीन्स होता है निशान, वाइड मीन्स चौड़ा होना, तो निशान मतलब लक्ष्य। मान लीजिए कि ये लक्ष्य है, टारगेट, इस पे हिट करना है, ठीक है, तो इस पर निशाना ना लगकर जो है इससे दूर निशाना यहाँ साइड में लग जाना, वाइड, अर्थात ये जो आपका एरो लगा है यहाँ से बहुत ही दूर है, वाइड है, वाइड मीन्स बहुत दूर या चौड़ा है, मतलब ये इसके बीच का डिस्टेंस बहुत ज़्यादा है क्योंकि एकदम दूर लगा है, मतलब निशाने पर कोई चीज़ ना लगना। तो वाइड ऑफ द मार्क मतलब गलत या संगत, या जो है टारगेट को वो हिट ना करे, यानी लक्ष्य से दूर होना। अगला है give a wide berth to. Give a wide berth to means होता है अवॉइड समबडी और समथिंग या keep away from somebody और समथिंग, अर्थात किसी चीज़ से दूर रहना या किसी चीज़ को अपने से दूर रखना।
किसी चीज़ किसी चीज़ से दूर रहना, जैसा कि लिखा हुआ है मीनिंग में। तो give a wide berth to, berth क्या होता है? जो सोने का जो बिस्तर होता है, मतलब जैसे ट्रेन में आपने देखा, ट्रेन में बर्थ होता है ना, बर्थ जिस पे आप लेटते हैं, बैठने की जगह होता है, उसे बर्थ बोलते हैं। तो give a wide berth to अर्थात चौड़ा बर्थ देना। तो चौड़ा बर्थ देना मतलब मान लीजिए कि बर्थ है, मान लीजिए बेड है, बर्थ है, ठीक है, इस पे दो लोग लेटे हुए हैं। तो अगर ये अगर ये बेड अगर चौड़ा होगा तो क्या होगा, ये दोनों लोग एकदम दूर दूर लेटेंगे, एक दूसरे दूरी बनाकर लेटेंगे, है ना। लेकिन अगर ये बर्थ अगर इसकी चौड़ाई अगर कम होगी तो एकदम पास पास रहेंगे। तो गिव अ वाइड बर्थ, ठीक है, यानी लेटने के लिए एक चौड़ा जो है बेड देना। तो चौड़ा बेड बेड देंगे तो क्या होगा, दोनों लोग एक दूसरे से दूरी बनाए रखेंगे। तो अवॉइड करना है, तो क्या होगा मीनिंग इसका, किसी चीज़ से दूर रहना। अगला है wild goose chase. Wild goose chase means होता है wasting resource working on something that does not exist, अर्थात एक निरर्थक या निष्फल निष्फल प्रयास करना। मतलब क्या होगा कि अपने रिसोर्स यानी स्रोतों को या अपने समय को ऐसी चीज़ पर लगाना जिसका कि, कि कोई अस्तित्व ना हो या उसका कोई प्रयोग ना हो। वाइल्ड गूस चेज। तो यह इडियम जो है ये ओल्ड फॉर्म है, horse race called wild goose wild goose chase. मतलब एक हॉर्स रेस होता था, हॉर्स रेसिंग, पुराने ज़माने में एक हॉर्स रेसिंग का एक गेम होता था जिसे बोलते थे वाइल्ड गूस चेस। तो वहीं से ये इडियम आया है। लेकिन इसको अब याद कैसे करेंगे, इसको अब ऐसे याद कर सकते हैं कि जंगली जो है कि जंगली बत्तख का पीछा करना या जंगली बत्तख का शिकार करना। तो जंगली बत्तख का अगर हम शिकार करेंगे तो वो व्यर्थ का चीज़ होगा, क्योंकि वो जंगली बत्तख जो है खाने लायक नहीं होता है। तो जंगली बत्तख का पीछा करना, वाइल्ड गूस चेस। अगला है will o' the wisp. Will o' the wisp means होगा एन अनरियलिस्टिक या अनअटेंडेबल और डिल्यूशनल होप और गोल, अर्थात जो अपने स्वरूप से भ्रम पैदा करे या धोखा दे। अनरियलिस्टिक होना मतलब जो चीज़ रियल में ना हो वो भ्रम पैदा करे, जो रियल में है जैसा है वैसा ना दिखाई देना।
और अनअटेनेबल, अनअटेनेबल मीन्स होगा अप्राप्य। अप्राप्य मतलब जिसको प्राप्त करने लायक, जो प्राप्त करने लायक ना हो या डिल्यूशनल हो, या मतलब होगा भ्रांतिमय होना। तो विल और द विस्प, ये जो है, यह इडियम जो है इसका ओरिजिन ऐसा है कि जो मार्स गैस जो होता है, मार्स गैस, तो मार्स गैस से क्षणिक तथा अचानक प्रकाश निकलता है। मीथेन होता है मार्स गैस, तो मार्स गैस क्या होता है, क्षणिक या अचानक प्रकाश निकलता है तथा कुछ क्षण के बाद वह गैस दलदली जमीन में गायब हो जाती है। तो इस क्षणिक प्रकाश को बोतल में कैद करना बहुत ही मुश्किल है, है ना। तो क्योंकि जो है ये बहुत कम समय के लिए होता है, तो कह सकते हैं कि उसका स्वरूप ऐसा है उस गैस का कि जिससे भ्रम पैदा हो जाए, उसको भ्रम की वजह से उसको हम कैद नहीं कर सकते बोतल में, जो अपने स्वरूप से भ्रम पैदा करे या धोखा दे, मतलब वो गैस धोखा देने और भ्रम पैदा करने वाली है, तुरंत ही गायब हो जाती है, जिसे हम कैद नहीं कर सकते हैं। अगला है win by a nose. Win by a nose means होता है टू सक्सीड और defeat someone in something by only a very narrow margin, अर्थात बहुत कम अंतर से किसी को हरा देना या सफलता पा लेना, एकदम कम अंतर से विजयी होना। तो यह इडियम जो है 19वीं शताब्दी से आया है, हॉर्स रेसिंग से। तो मान लीजिए कि कोई दो हॉर्स रेसर, हॉर्स राइडर है, है ना, ये फिनिश लाइन है। मान लीजिए कोई एक हॉर्स जो है ये फिनिश लाइन को पार कर गया और दूसरा हॉर्स जो है अपने नाक के अंतर के बराबर से फिनिश लाइन तक पहुँचने में बच गया। तो नाक के अंतर के बराबर जो है फिनिश लाइन को टच करने से वो बच गया, मतलब वो क्या होगा कि विन बाय द नोज. और अगला जो है वो नोज़ को एकदम टच करे, नोज़ के बराबर पहुँच गया अपने फिनिश लाइन को, तो विन बाय द नोज़ अर्थात नोज़ के अंतर से जीत गया, मतलब बहुत ही कम अंतर से जीत जाना। अगला है win laurels. Win laurels means होता है टू ऑब्टेन अचीवमेंट्स और ऑनर्स, अर्थात प्रसिद्धि या इनाम पाना। लॉरेल्स क्या होता है, यह पत्ती होती है, ऑर्नामेंटल प्लांट्स होता है, यानी सजावटी पत्ती होती है, सजावटी पेड़ होता है। उस सजावटी पेड़ की जो पत्ती होती है उससे हम चीज़ों को सजाते हैं या उसको आभूषण के रूप में इस्तेमाल करते हैं। तो आ, क्या होता था कि पुराने एंशियंट रोमन में जब कोई योद्धा या कोई कबीले का सर, कोई सदस्य जो है कोई युद्ध जीत कर आता था या किसी व्यक्ति को हरा देता था, तो कबीले के सरदार जो है उसके सर पर लॉरेल की पत्ती से सर पर नहीं, उसके गले में लॉरल की पत्ती से बनी हुई माला उसके गले में डाल देता था। तो जिससे ये प्रतीक होता था कि वो कोई युद्ध जीत कर आया है। तो विन लॉरल्स मीन्स होगा प्रसिद्धि या इनाम पाना। ओके दोस्तों, आज का इडियम फ्रेज यहीं तक है। इसका बस एक लास्ट पार्ट बचा हुआ है फिफ्टी, वो भी आपको बहुत जल्द मिल जाएगा। तो उसका नोटिफिकेशन पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। और जिन दोस्तों ने हमारे प्रीवियस पार्ट्स को नहीं देखा इस इडियम फ्रेज सीरीज़ को, उसको आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और इस सीरीज़ के फिनिश होने के बाद जो है मैं आप सभी लोगों के लिए कोई नई टॉपिक लेकर आऊँगा। तब तक आप लोग पेशेंस बनाकर पढ़ते रहिए और हमारे इस चैनल को लाइक करिए, इसको अपने तक ज़्यादा शेयर करिए ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले कि ये लगे कि हाँ आप लोग इंटरेस्टेड हो नेक्स्ट टॉपिक पढ़ने के लिए। तो तब तक के लिए आप लोग जो है अपनी प्रिपरेशन जारी रखिए। तो चलिए मिलते हैं इसके लास्ट पार्ट में। Okay, thank you for watching, good bye.